आप में से बहुत सारे लोगों को star delta connection के बारे में पता है। अगर मैं आपको बताऊं कि स्टार कनेक्शन कैसे करते हैं और डेल्टा कनेक्शन कैसे करते हैं, आपके दिमाग में इजीली आ जाएगा कि ये तो भाई बहुत इजी है। अच्छा इतना इजी है तो देखो यहाँ पर एक मोटर है और मोटर का छह टर्मिनल बाहर निकल के आया है। मुझे नहीं पता कौन सा टर्मिनल किसका है, किस कॉइल का है। अब क्या आप इस छह टर्मिनल को देख कर आप बता सकते हो कि इससे डेल्टा कनेक्शन कैसे होगा? स्टार कनेक्शन बहुत इजी है करना, डेल्टा कनेक्शन कैसे करोगे आप बता सकते हो? भाई इतना इजी नहीं है, लेकिन मैं जो प्रोसेस बताऊंगा इस प्रोसेस का यूज करके आप कोई भी 3 phase मोटर का जो स्टार और डेल्टा कनेक्शन होगा वो बिल्कुल एक्यूरेट निकाल सकते हैं। पूरा वीडियो जरूर देखना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रहना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं स्टार कनेक्शन बताऊंगा, फिर डेल्टा बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर को स्टार कनेक्शन भी नहीं पता। मुझे नहीं पता इस छह टर्मिनल में से कौन सा कॉइल का टर्मिनल कौन सा है, ठीक है। आप सभी को ये तो पता ही होगा कि मोटर के अंदर तीन कॉइल रहता है, ये तो पता ही होगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको यहाँ पर जो तीनों कॉइल दिखा रहा हूँ, ये है एक नंबर कॉइल, ये है दो नंबर कॉइल, ये है तीन नंबर कॉइल। अब देखो यहाँ पर एक कॉइल का दो टर्मिनल होता है तो तीन कॉइल का छह टर्मिनल, ठीक है। वही छह टर्मिनल मैंने बाहर दिखाया है मोटर से। मैं क्या करूंगा, पहले हर एक कॉइल का दो टर्मिनल कौन सा कौन सा है वो मैं निकालूंगा। देखो यहाँ पर जो छह टर्मिनल मोटर से बाहर निकल के आया है, मुझे तो नहीं पता कौन सा कॉइल का कौन सा दो टर्मिनल है, वो तो मुझे नहीं पता। यहाँ पर तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन मोटर के अंदर कौन सा कॉइल किसका है आपको कैसा पता चलेगा? वो तो टेस्ट करके निकालना पड़ेगा ना। टेस्ट कौन सा टेस्ट है उस उसके लिए हम कॉन्टिन्यूटी टेस्ट करेंगे, ठीक है। एक टेस्ट लैंप लेंगे, टेस्ट लैंप का दो टर्मिनल होता है। जैसे ही टेस्ट लैंप का दो टर्मिनल को मैं एक साथ टच करूंगा, टेस्ट लैंप जलेगा। तो मैं क्या करूंगा, इस टेस्ट लैंप का एक टर्मिनल छः में से कोई भी एक टर्मिनल के साथ मैं कनेक्ट कर दूंगा। अब दूसरा वाला जो टर्मिनल है वो टर्मिनल हर एक टर्मिनल के साथ टच करके देखूंगा। जिस टर्मिनल से कनेक्ट करके लाइट जलेगा, जैसे ही लाइट जलेगा तो हमें पता चल जाए कि हाँ ये एक कॉइल का दो टर्मिनल हमें मिल गया है। वैसे ही हम दूसरा कॉइल निकालेंगे, वैसे ही हम तीसरा कॉइल निकालेंगे। तो आपको एक कॉइल का जो दो टर्मिनल है वो दो टर्मिनल को फाइंड करेंगे, मतलब ढूंढने का तरीका मैंने बता दिया। अब इजीली आप इस तरीके का इस्तेमाल करके आप कॉइल का जो दो टर्मिनल है वो आप निकाल सकते हो। कॉइल तो निकल गया, जैसे ही कॉइल निकल जाएगा तो क्या होगा, आप इजीली स्टार कनेक्शन कर सकते हो। स्टार कनेक्शन में क्या होता है, कोई भी तीनों टर्मिनल को एक साथ आप शॉर्ट कर दो, शॉर्ट करके आप जैसे ही यहाँ पर 3 phase सप्लाई दोगे तो ये मोटर रन करना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन डेल्टा कनेक्शन उतना इजी नहीं है, उसके लिए आपको प्रॉपर phase sequence मेंटेन करना पड़ेगा। नहीं तो क्या होगा, जैसे ही आप स्टार कनेक्शन में जिस तरफ मोटर घूमेगा जैसे ही आप डेल्टा में दोगे तो क्या होगा, हो सकता है कि मोटर उल्टी दिशा में घूमना स्टार्ट कर दे। अब जैसे ही उल्टी दिशा में मोटर घूमना स्टार्ट करेगा आपका जो कॉइल है वो पूरी तरीके से जल जाएगा। इसीलिए phase sequence को मेंटेन करना ज़रूरी है। अब phase sequence कैसे फाइंड करते हैं वो देखते हैं। देखो यहाँ पर आपका तीनों कॉइल का टर्मिनल आपको मिल जाएगा। आप भूल जाओ, एक जो कॉइल का दो टर्मिनल है उस दो टर्मिनल को आप भूल जाओ। तो आपके पास कितना कॉइल बचा है अब? अब आपके पास दो कॉइल बचा है। दो कॉइल का चार टर्मिनल, कोई भी आपका दिमाग में जो भी इस चार टर्मिनल में से आपका दिमाग में जो भी दो टर्मिनल आ रहा है उस दो टर्मिनल को एक साथ जोड़ दो। एग्जाम्पल के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर जो ऊपर वाला दो जो टर्मिनल है ये दोनों टर्मिनल को मैंने शॉर्ट कर दिया, ठीक है। अब शॉर्ट करके मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो दो टर्मिनल नीचे वाला जो दो टर्मिनल बच गया है मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एसी सप्लाई दूंगा। अब एसी सप्लाई जैसे ही दूंगा उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर जो जो कॉइल को मैंने छोड़ दिया है, ठीक है, उस कॉइल का दो जो टर्मिनल है उस दो टर्मिनल को मैं शॉर्ट करूंगा। अगर इसमें स्पार्क क्रिएट नहीं हुआ तो ये समझ लेना, अगर ए वाला टर्मिनल A1 है और ए वाला A2 है तो ए वाला B1 होगा और ए वाला B2 होगा। अगर अगर यहाँ इस कॉइल को शॉर्ट करने पर यहाँ पर स्पार्क क्रिएट हुआ तो आपको ध्यान में रखना होगा कि अगर ए वाला A1 होगा तो ये B2 होगा और ये B1 होगा तो ये A2 होगा, ठीक है। ये चीज़ आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, ठीक है। तो इससे आपको A1 तो मिल जाएगा। अब क्या करूंगा, जो जो A1 और A2 वाला जो कॉइल है उस कॉइल को मैं छोड़ दूंगा, ठीक है। छोड़कर बाकी दो कॉइल अभी बचा हुआ है, यहाँ पर हमें B1 भी मिल जाएगा और B2 भी मिल जाएगा। अब क्या करूंगा, अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर जो कॉइल है इस कॉइल का ऊपर वाला जो दो टर्मिनल है ये दोनों टर्मिनल को मैं शॉर्ट कर दूंगा, ठीक। आप कोई सा भी दोनों टर्मिनल को शॉर्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए आपको समझाने के लिए दो टर्मिनल को शॉर्ट कर रहा हूँ ऊपर से। आप कोई भी दो टर्मिनल को शॉर्ट कर सकते, शॉर्ट करके बाकी जो दो टर्मिनल बच जाएगा वो दोनों टर्मिनल पे आपको एसी सप्लाई देना पड़ेगा, ठीक है। एसी सप्लाई देने के बाद आपको A A one and A two वाला जो टर्मिनल है इन दोनों को शॉर्ट करना पड़ेगा। अगर शॉर्ट करने पर यहाँ पर कोई भी स्पार्क क्रिएट नहीं होगा तो आपको पता चल जाएगा कि अगर ये बी वन है तो ये सी वन होगा एंड ये सी टू है तो ये बी टू होगा, ठीक है। अगर यहाँ पर स्पार्क क्रिएट होगा तो आपको पता चल जाएगा कि अगर ये बी वन है तो ये सी टू होगा, अगर ये बी टू है तो ये सी वन होगा, ठीक है। तो इसकी हेल्प से आप इजीली पता कर सकते हो कि कौन सा ए वन है, कौन सा ए टू है, कौन सा बी वन है, कौन सा बी टू है एंड कौन सा सी वन है, कौन सा सी टू है। आप आपको मैं समझाता हूँ कि ये स्पार्क क्रिएट क्यों होता है। यहाँ पर जो कॉइल है, जैसे ही मैं इस कॉइल में सप्लाई दूंगा तो क्या होगा, एग्जाम्पल के समझ लो, यहाँ पर जो कॉइल है, यहाँ पर इस कॉइल में मैंने ऊपर से दोनों का जो टर्मिनल है, इस कॉइल का दोनों टर्मिनल को मैंने शॉर्ट कर दिया ऊपर से, नीचे से मैंने एसी सप्लाई दे दिया।
अब एसी सप्लाई में क्या होता है कि करंट फ्लो होता है फेस से न्यूट्रल। अगर ये फेस होगा तो ये न्यूट्रल होगा, अगर फेस से न्यूट्रल की तरफ करंट फ्लो होता है, ठीक है, तो इस कॉइल का करंट की डायरेक्शन जो जिस दिशा में होगी इस कॉइल की करंट की डायरेक्शन अलग होगा। इस कॉइल की कॉइल की डायरेक्शन ऊपर की तरफ है तो इस कॉइल की करंट की डायरेक्शन नीचे की तरफ, मतलब इस कॉइल की करंट की डायरेक्शन जिस दिशा में होगी उस कॉइल की करंट की डायरेक्शन अलग होगी। तो ये क्या होगा, यहाँ पर एक फ्लक्स क्रिएट होगा, ठीक है, इस कॉइल में एक मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट होगा, सेम इस कॉइल में एक मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट होगा, लेकिन दोनों की जो मैग्नेटिक फ्लक्स होगा दोनों की मैग्नेटिक फ्लक्स समान होगा, मतलब इक्वल होगा। तो क्या करके एक दूसरे को ऑपोज करके जो टोटल फ्लक्स बचेगा वो फ्लक्स जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगर जीरो हो जाएगा तो कोई भी फ्लक्स नहीं बचेगा कि ये यहाँ पर जो एक्स्ट्रा जो कॉइल बचा है, यहाँ पर ये वाला जो कॉइल बचा है, इस कॉइल को कट करने के लिए कोई भी एक्स्ट्रा फ्लक्स नहीं बचेगा। तो उस कारण यहाँ पर अगर शॉर्ट करने पर भी यहाँ पर फ्लक्स क्रिएट नहीं होता है, ठीक है। लेकिन जैसे ही मान लो यहाँ पर जो ऊपर वाला टर्मिनल है उस टर्मिनल के साथ जैसे ही हम नीचे वाला टर्मिनल को कनेक्ट करेंगे, ठीक है, और जैसे ही हम यहाँ पर सप्लाई देंगे तो क्या होगा, देखो आप क्या होता है कि इस दोनों कॉइल के अंदर से जो करंट फ्लो होता है उन दोनों की करंट की डायरेक्शन सेम है। अगर सेम होगा तो क्या होगा, यहाँ पर जो फ्लक्स है वो फ्लक्स एक साथ जुड़ जाएगा। अगर एक साथ फ्लक्स जुड़ कर यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कॉइल है इस कॉइल को अगर कट करेगा तो क्या होगा, उस कॉइल में एक इंड्यूस ईएमएफ जनरेट होगा। जैसे ही इंड्यूस ईएमएफ इसके अंदर जनरेट होगा, जैसे ही आप इसको शॉर्ट करोगे तो क्या होगा, इसके अंदर एक आपको एक स्पार्क देखने को मिल गया। तो यही कारण है कि आपको इसमें एक कनेक्शन में आपको स्पार्क देखने को मिलता है और एक कनेक्शन में आपको स्पार्क देखने को नहीं मिलता। तो इसका वर्किंग प्रिंसिपल यही है। ऐसे ही आप phase sequence को टेस्ट कर सकते हो, ऐसे ही आप phase sequence को टेस्ट करके आप डेल्टा कनेक्शन कर सकते हो। ये प्रोसेस हर एक 3 phase मोटर में अप्लाई होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना। अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो बनाऊंगा और जो नोटिफिकेशन वो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा।